स्वागत है आपका फ्री जीके के चैनल पे। मेरा नाम है किरण बाबर। आज के इस वीडियो में हम जनवरी 2023 से दिसंबर 2023 तक के 1000 करंट अफेयर्स कवर करेंगे। ये सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड है, एग्जाम में पूछे जाएंगे। वीडियो को ध्यान से देखिए। आज हम इसका पार्ट सेकंड कवर करने वाले हैं। पार्ट सेकंड में हम 200 प्रश्न कवर करेंगे। इस तरह से हम 5 पार्ट कवर करने वाले हैं और 1000 प्रश्न कवर करेंगे जनवरी से दिसंबर तक के। हर वीडियो में आपको इसका पीडीएफ मिलेगा जो बिल्कुल फ्री रहेगा और डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। इंडियन ग्रैंड प्रिक्स 2023 किसने जीता है? मार्को बेजेंची ने। अगला है, एशियन गेम्स में अर्धशतक लगाने वाली पहली महिला खिलाड़ी कौन है? शेफाली वर्मा है। भारत की पहली ग्रीन हाइड्रोजन फ्यूल सेल बस को किस राज्य या फिर यूटी में लॉन्च किया गया है? तो दिल्ली में, है ना। यह भारत की पहली ग्रीन हाइड्रोजन फ्यूल सेल बस है। अगला है, एशियन गेम्स 2023 में भारत ने पहला स्वर्ण पदक किस खेल में जीता? निशानेबाजी में। बोरलॉग फील्ड अवार्ड 2023 के लिए किसे चुना गया है? स्वाति नायक को। अगला है, 18 सितंबर 2023 को संचालित ऑपरेशन सजग का संबंध किससे है? भारतीय तटरक्षक बल से। किस राज्य में स्थित वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व भारत का फिफ्टी फोर्थ टाइगर रिजर्व बना है? तो मध्य प्रदेश में स्थित है और यह भारत देश का फिफ्टी फोर्थ टाइगर रिजर्व है। नाम क्या है? वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व। आगे बढ़ते हैं। क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट टी-ट्वेंटी, वनडे और टेस्ट में नंबर 1 टीम कौन सी है? तो भारत देश की टीम है। आदि गुरु शंकराचार्य की 108 फीट के स्टैच्यू ऑफ वननेस का अनावरण किस राज्य में किया गया है? मध्य प्रदेश में, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, देखिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, नारी शक्ति वंदन अधिनियम के तहत लोकसभा और राज्य विधानसभा में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत सीट आरक्षण दिया गया है? तो 33% सीट आरक्षण दिया गया। ठीक है, कहाँ पर? लोकसभा और राज्य के विधानसभाओं में। नेक्स्ट है, एरिका रोबिन किस देश के लिए पहली मिस यूनिवर्स की कंटेस्टेंट चुनी गई है? तो पाकिस्तान की। किस राज्य की पायल छाबड़ा देश की पहली महिला पैरा कमांडो बनी है? हरियाणा राज्य की है पायल छाबड़ा। अगला है, हाल ही में किस राज्य में स्कूल ऑफ एमिनेंस की शुरुआत की गई है? पंजाब में। भारत का पहला लाइट हाउस उत्सव कहाँ आयोजित हुआ? गोवा में। अगला है, भारत की पहली सोलर सिटी कौन सी है? वह है सांची। इंटरनेशनल एमी अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है? Ekta Kapoor. International Emmy award पाने वाली पहली महिला खिलाड़ी है ना, वो है एकता कपूर। एकता कपूर कौन है? डायरेक्टर है। चलिए नेक्स्ट है, काजी फैज ईसा किस देश के ट्वेंटी नाइन्थ मुख्य न्यायाधीश बनी है? तो यह पाकिस्तान की है। ठीक है, पाकिस्तान देश की ट्वेंटी नाइन्थ मुख्य न्यायाधीश बनी है काजी फैज ईसा। देखिए, किस भारतीय एयरलाइंस ने प्रोजेक्ट अभिनंदन की शुरुआत की है? एयर इंडिया ने।
अगला सवाल, किस देश ने आधिकारिक तौर पर रूस के वैगनर ग्रुप को आतंकवादी संगठन घोषित किया है? तो ब्रिटेन ने। ब्रिटेन ने रूस का एक यह ग्रुप है वैगनर ग्रुप, जो रूस के लिए काम करता है, उसको आतंकवादी संगठन घोषित कर दिया। तो ये किस रोग से पीड़ित मरीजों के लिए प्रतिवर्ष 22 सितंबर को दुनिया भर में विश्व गुलाब दिवस मनाया जाता है? तो कैंसर से पीड़ित मरीजों के लिए 22 सितंबर को विश्व गुलाब दिवस मनाया जाता है। 21 सितंबर 2023 को दुनिया भर में मनाए गए विश्व अल्जाइमर दिवस की थीम क्या रखी गई? Never too early never too late. किस महिला क्रिकेटर को अगस्त 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो अर्लिन कैली को, जो आयरलैंड से बिलोंग करती है। किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में स्थित उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके शहीद कैप्टन तुषार महाजन रेलवे स्टेशन रखा है? तो जम्मू कश्मीर का है, ठीक है, जम्मू कश्मीर का है रेलवे स्टेशन जिसका नाम है शहीद कैप्टन तुषार महाजन। अगला सवाल है, किस राज्य में स्थित होयसला मंदिर यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भारत का 42 नंबर का स्थल बना है? तो वह है कर्नाटक का, ठीक है, कर्नाटक में स्थित है होयसला मंदिर, जो भारत का बयालीसवां स्थल बना है। भारत के पुराने संसद भवन का नाम क्या रखा गया है? संविधान सदन। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए, इस भारतीय स्थल को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की सूची में शामिल किया गया? तो शांति निकेतन, है ना। अगला है, 17 सितंबर 2023 से केंद्र सरकार ने कारीगरों, शिल्पकारों और मजदूरों को ऋण देने के लिए किस योजना की शुरुआत की है? तो पीएम विश्वकर्मा योजना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पुरुष एशिया कप 2023 का खिताब किसने जीता? भारत देश ने। 15 सितंबर 2023 को दुनिया भर में मनाई गई अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस की थीम रखी गई empowering the next generation. One day Asia cup में सर्वाधिक विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज बने हैं रविंद्र जडेजा। अगला है यूएस ओपन 2023 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? कोको गॉफ ने जीता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए, ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट से क्वेश्चन तो आपके एग्जाम में आने वाले हैं। नेक्स्ट है, कितने वैज्ञानिकों को वर्ष 2022 का शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया गया? 12। यूएस ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो यह जीता है नोवाक जोकोविच ने। किस शहर में भारत का पहला भूमिगत बिजली ट्रांसफार्मर स्टेशन स्थापित किया गया है? बेंगलुरु में। किस वर्ष 2023 के doctor V G Patel memorial award से सम्मानित किया गया? सत्यजीत मजुमदार। ठीक है। नेक्स्ट है, किस सुंदरी ने मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 का खिताब जीता है? प्रवीणा अंजना ने। किस फुटबॉल टीम ने डूरंड कप 2023 का खिताब जीता? मोहन बागान एस जी ने। नेक्स्ट है, 2 सितंबर 2023 को भारत का पहला अब तक का तेईसवां सौर्य मिशन सफलतापूर्वक लॉन्च हुआ है, जिसका नाम है आदित्य एल वन, है ना। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ध्यान दीजिएगा। वर्ष 2023 के रमन मैग्सेसे अवार्ड से सम्मानित चार संयुक्त विजेताओं में कौन भारतीय व्यक्ति शामिल है? तो डॉक्टर रवि कन्नन आर.
नेक्स्ट है, रेलवे बोर्ड की प्रथम महिला चेयरपर्सन कौन बनी? जया वर्मा सिन्हा। पाकिस्तान में भारत की पहली महिला आईएफएस अधिकारी कौन है? Geetika Srivastava. Next, Miss Earth India 2023 का खिताब के सुंदरी ने जीता प्रियन सेन ने। अगला है, किस देश ने दुनिया की पहली एथेनॉल से चलने वाली कार लॉन्च की है? भारत देश ने, है ना। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, दुनिया की पहली एथेनॉल से चलने वाली कार भारत देश ने लॉन्च की। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी हैं नीरज चोपड़ा। नेक्स्ट है, जिस स्थान पर चंद्रयान थ्री का मून लैंडर उतरा है वह स्थान क्या कहलाएगा? शिव शक्ति। चंद्रमा के जिस स्थान पर चंद्रयान टू ने अपने पद चिन्ह छोड़े हैं वह पॉइंट क्या कहलाएगा? तिरंगा पॉइंट। नेक्स्ट है, पीएम मोदी ने किस तारीख को प्रतिवर्ष देश भर में राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाने की घोषणा की? तेईस अगस्त को। सिक्सटी नाइन्थ राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है अल्लू अर्जुन को। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में पहला स्थान मिला है इंदौर को। ब्रिक्स समूह के नए सदस्य देशों के रूप में कितने देशों को चुना गया? छह। किस राज्य में भारत का पहला एआई आधारित स्कूल खोला गया है? केरल में। विश्व रेसलिंग चैंपियनशिप 2023 में भारत के किस रेसलर ने कांस्य पदक जीता? अंतिम पंघाल ने। अगला है, पीएम किसान एआई चैटबॉट किसान ई मित्र को किसने लॉन्च किया? कैलाश चौधरी ने। अगला है, भारतीय मूल के किस लेखिका के उपन्यास वेस्टर्न लैंड को बुकर पुरस्कार 2023 के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है? तो चेतना मारू, ठीक है, ये चेतना मारू जो है भारतीय मूल की लेखिका है। देखिए, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने किसे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय सीजन के लिए ऑफिशियल पार्टनर चुना? एसबीआई लाइफ को। अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है 21 सितंबर को। राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार को कितनी कैटेगरी में दिए जाने की घोषणा हुई? चार कैटेगरी में। नेक्स्ट है, भारत सरकार किस देश के नागरिकों के लिए वीज़ा सर्विस को सस्पेंड किया? भारत सरकार ने कनाडा के नागरिकों के लिए वीज़ा सर्विस को सस्पेंड किया था, वापस से शुरू कर दिया। नेक्स्ट है, आईएसएसएफ विश्व कप में महिलाओं की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता? एला वे, एला वेनील वलारीवान ने, ठीक है। नेक्स्ट है, स्किल्स ऑन व्हील्स पहल किस मंत्रालय द्वारा शुरू की गई है? तो कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय द्वारा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता पर पीपुल्स जी ट्वेंटी नामक ई पुस्तक का अनावरण किसने किया? अपूर्व चंद्रा ने। Yashobhoomi India International Convention and Expo Centre का उद्घाटन किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में हुआ? दिल्ली। नेक्स्ट है, नमो ग्यारह सूत्रीय कार्यक्रम की शुरुआत किस राज्य में की गई है? महाराष्ट्र में, याद रखिएगा। नेक्स्ट, मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना की शुरुआत किस राज्य में हुई? मध्य प्रदेश में। एशिया कप में सर्वाधिक विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज कौन बने हैं? रविंद्र जडेजा बने हैं।
पांचवीं राष्ट्रीय व्हीलचेयर रग्बी चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है महाराष्ट्र ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इंडोनेशिया मास्टर्स 2023 में पुरुष एकल खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? किरण जॉर्ज ने जीता है। अगला है, वर्ष 2022 के शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार के लिए कितने वैज्ञानिकों को चुना गया? 12। अगला सवाल, नई दिल्ली जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान किस संघ को जी ट्वेंटी के स्थायी सदस्य के रूप में शामिल किया गया? तो अफ्रीकन यूनियन। ठीक है, अब इसमें 21 हो गए हैं, जी ट्वेंटी थे अब जी ट्वेंटी वन हो गया क्योंकि इसमें अफ्रीकन यूनियन को भी ऐड कर लिया गया। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान भारत ने वर्ष 2024 में होने वाले जी ट्वेंटी की अध्यक्षता किस देश को सौंपी है? तो ब्राजील को। ठीक है, अब जब 2024 में जी ट्वेंटी सम्मेलन होगा तो उसमें आपको 21 सदस्य देखने के लिए मिलेंगे और कहाँ होगा? ब्राजील में। नेक्स्ट है, किस राज्य में मोबाइल ऐप सरपंच संवाद का अनावरण किया गया? असम में। किस भारतीय राज्य ने सेवा क्षेत्र के लिए नई नीति को मंजूरी दी है? उत्तराखंड सरकार ने। कौन सी विमान निर्माता कंपनी भारतीय वायुसेना को सी टू नाइन फाइव परिवहन विमानों की डिलीवरी शुरू कर दी? एयरबस ने। अगला है, G twenty sustainable finance working group की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? वाराणसी में। वाराणसी में। नेक्स्ट है, वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज 150 विकेट लेने वाले भारतीय स्पिनर है कुलदीप यादव। अगला, वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में किस खिलाड़ी ने सबसे तेज तेरह हजार रन पूरे किए? विराट कोहली ने। एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड ने ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्ट के लिए किसके साथ समझौता किया है? प्रोजेक्ट के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो नायरा एनर्जी। ठीक है, नेक्स्ट है, नई दिल्ली में one week one lab programme को किसने लॉन्च किया? डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। इंडोनेशिया मास्टर्स 2023 में पुरुष एकल खिताब किस खिलाड़ी ने जीता? किरण जॉर्ज ने जीता। नेक्स्ट है, सैफ अंडर 16 चैंपियनशिप 2023 का खिताब किस टीम ने जीता? भारत देश की टीम ने। वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में किसने कांस्य पदक जीता है? एस एच प्रणय ने। एशिया तटरक्षक एजेंसियों के प्रमुखों की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? इस्तानबुल में। स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप का आयोजन कहाँ किया जाएगा? चेन्नई में। अगला सवाल, एक्सरसाइज ब्राइट स्टार 23 की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? मिस्र। बीसवें आसियान भारत शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? जकार्ता में। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 के थीम रखी गई one earth one family one future. Bharat की पहली सोलर सिटी कौन सी है? सांची है। उन्नीसवें एशियाई खेलों के लिए भारतीय दल के ऑफिशियल स्पॉन्सर के रूप में किसे नामित किया गया? अमूल को।
भारत की अध्यक्षता में आयोजित जी ट्वेंटी समिट में कितने देशों को गेस्ट एंट्री, गेस्ट कंट्री के रूप में आमंत्रित किया गया था? तो नौ, ठीक है, गेस्ट कंट्री के रूप में आमंत्रित किया गया था नौ को। भारत के पहले यूपीआई एटीएम को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो बजाज फाइनेंस के द्वारा। शिक्षक दिवस के अवसर पर कितने शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया? 75। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के पहले एआई संचालित एंटी ड्रोन सिस्टम का नाम रखा गया है इंद्रजाल। चंद्रयान थ्री के काउंटडाउन का आवाज देने वाले साइंटिस्ट कौन थे जिनका निधन हो गया? वो थी एन वलारमथी। अगला है पुरुष हॉकी फाइव एस एशिया कप का खिताब किस टीम ने जीता? भारत ने। ज्यूरिख डायमंड लीग चैंपियनशिप 2023 में नीरज चोपड़ा ने कौन सा मेडल जीता? रजत मेडल। देखिए, इस राज्य ने महिलाओं के लिए गृह लक्ष्मी योजना शुरू की है कर्नाटक ने। नेक्स्ट है, युद्धपोत महेंद्रगिरी को किस शिप बिल्डर्स लिमिटेड ने तैयार किया है? तो याद रखिएगा मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स ने। नेक्स्ट है, किस देश में joint military exercise bright star 23 का आयोजन किया जाएगा? मिस्र में। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय बने नीरज चोपड़ा। काजीरंगा नेशनल पार्क की पहली महिला फील्ड डायरेक्टर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? डॉक्टर सोनाली घोष को। खबरों में रहा पीएम उषा अभियान का संबंध किससे है? शिक्षा मंत्रालय से। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सफाई कर्मचारियों को आयुष्मान भारत योजना में शामिल किया? हिमाचल प्रदेश। कहाँ स्थित Indira Gandhi memorial tulip gardens को वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में शामिल किया गया है? तो श्रीनगर में है यह। अगला है, चंद्रमा की दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक उतरने वाला पहला देश बना है भारत। भारत निर्वाचन आयोग ने किसे नेशनल आइकॉन के रूप में चुना? सचिन तेंदुलकर को। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के नए अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव को। इसरो ने चंद्रयान थ्री मिशन के साथ भेजे गए रोवर को नाम दिया है प्रज्ञान। इंडियन कोस्ट गार्ड ने समुद्री सहयोग बढ़ाने के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? फिलीपींस। थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री बने हैं रेथा थाविसिन। खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदल करके रखा गया है अस्मिता महिला लीग। ब्रिक्स समूह का पंद्रहवां शिखर सम्मेलन किस देश की अध्यक्षता में आयोजित हुआ? दक्षिण अफ्रीका की अध्यक्षता में आयोजित हुआ ब्रिक्स समूह का पंद्रहवां शिखर सम्मेलन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना का शुभारंभ किस राज्य ने किया? मध्य प्रदेश। शतरंज विश्व कप के फाइनल में पहुंचने वाले दूसरे भारतीय बने आर प्रज्ञानंद।
बीसवीं आसियान भारत आर्थिक मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित की गई? इंडोनेशिया में। एशिया जूनियर स्क्वैश चैंपियनशिप के अंडर सेवेंटीन कैटेगरी में किस भारतीय ने गोल्ड मेडल जीता? अनाहत सिंह ने, है ना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, किसे किसे भारत सरकार द्वारा स्थापित पहला उद्योग रत्न पुरस्कार दिया गया है? रतन टाटा को। मुफ्त आईवीएफ ट्रीटमेंट देने वाला भारत का पहला राज्य है गोवा। शत्रुजीत सिंह कपूर किस राज्य के नए पुलिस महानिदेशक बने हैं? हरियाणा के। किस देश ने फीफा महिला विश्व कप 2023 का खिताब जीता? स्पेन ने जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमल के फूल की नई किस्म नमो 108 को किस रिसर्च इंस्टीट्यूट में विकसित किया गया? National botanical research institute Lucknow में। नेक्स्ट है, किस भारतीय मूल के नेता ने सिंगापुर के राष्ट्रपति चुनाव के लिए क्वालिफाई किया है? तो धर्मन शनमुगरत्नम ने। भारत ने खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी के सोलहवें अंतर्राष्ट्रीय ओलंपियाड में कौन सी रैंक हासिल की? दूसरे नंबर की। 15 अगस्त 2023 को भारत में कौन सा स्वतंत्रता दिवस मनाया गया? तो यह था सतहत्तरवां। किस राज्य सरकार द्वारा भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज लॉन्च किया गया है? तेलंगाना राज्य सरकार द्वारा। किस हॉकी टीम ने मेंस एशियन चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता? तो भारत देश, है ना। मेंस एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 का खिताब भारत देश की टीम ने। भारतीय रिजर्व बैंक ने बैंकों में जमा अनक्लेम्ड डिपॉजिट का पता लगाने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? तो उद्गम पोर्टल लॉन्च किया गया भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा अनक्लेम्ड डिपॉजिट्स का पता लगाने के लिए। किस भारतीय धाविका को डोपिंग के चलते चार साल के लिए बैन किया गया है? दूती चंद को। Eco friendly debit card launch करने वाला भारत का पहला बैंक बना है एयर एयरटेल पेमेंट्स बैंक। 8 अगस्त 2023 को पूरे भारत में भारत छोड़ो आंदोलन के कौन से वर्षगांठ मनाई गई? एटी किस खेल से संबंधित भारतीय खिलाड़ी मनोज तिवारी ने खेल से संन्यास लेने का ऐलान किया है? क्रिकेट। अगला सवाल, भारत के पहले three printed post office building का उद्घाटन किस शहर में किया गया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बंगलुरु में किया गया। अंडर ट्वेंटी विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले चौथे भारतीय हैं मोहित कुमार। कितने भारतीय युवाओं को international young eco hero award 2023 के लिए नामित किया गया? पाँच। भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना सेवा केंद्र ने नाविकों के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो इनके लिए समुद्र ऐप लॉन्च किया गया। भारत ने इंडिया स्टिक इंडिया स्टेक साझा करने के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो त्रिनिदाद और टोबैगो। ठीक है।
नेक्स्ट है, केंद्रीय कैबिनेट ने कितने करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ डिजिटल इंडिया प्रोजेक्ट के विस्तार को मंजूरी दी? तो याद रखिएगा 14,903 करोड़ रुपए। भारत की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत भारत की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत युवा ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया था? वाराणसी में। नेक्स्ट है, ग्राफिन अरोरा प्रोग्राम किस मंत्रालय के सहयोग से लॉन्च किया गया? इलेक्ट्रॉनिक्स एवं आईटी मंत्रालय के सहयोग से लॉन्च किया गया है। किस राज्य में ए हेल्प कार्यक्रम की शुरुआत हुई है? गुजरात राज्य में। भारत के किस संस्थान के वैज्ञानिकों ने एक नई तारे की खोज की है? तो उस संस्थान का नाम है भारतीय तारा भौतिकी संस्थान। जी ट्वेंटी फ़िल्म फेस्टिवल का आयोजन किस शहर में किया जा रहा? नई दिल्ली में हुआ था, है ना। देखिए, नेहरू मेमोरियल संग्रहालय और पुस्तकालय का नाम बदलकर रखा गया पीएम संग्रहालय और पुस्तकालय। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति ने सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर कितने वीरता पुरस्कारों की स्वीकृति दी है? तो याद रखिएगा 76। सूर्य के अध्ययन के लिए इसरो द्वारा भेजे गए भारतीय मिशन का नाम रखा गया है आदित्य एल वन। एशियाई हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 का टाइटल जीता है भारत देश की टीम ने। किस खिलाड़ी ने टी ट्वेंटी आई में 20 या उससे कम उम्र में भारत के लिए सर्वाधिक छक्के लगाने का रिकॉर्ड बनाया है? तो तिलक वर्मा ने। देखिए, पाकिस्तान के कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है अनवारुल हक काकर को। केंद्र सरकार द्वारा बुनियादी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया? उल्लास ऐप लॉन्च किया गया। वर्ष 2023 का लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार किसे दिया गया? नरेंद्र मोदी। कौन भारतीय मूल की महिला अमेरिकी वित्तीय एजेंसी की उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी बनी? निशा बिस्वाल। अगला है, किस राज्य के विधानसभा ने एक प्रस्ताव पारित कर केंद्र से राज्य के केंद्र से राज्य के नाम में परिवर्तन का आग्रह किया? तो देखिए, केरल ने आग्रह किया है कि इसका नाम बदला जाए। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने यूपीआई लाइट के लिए पेमेंट लिमिट बढ़ाकर कितने करने का प्रस्ताव किया? 500। नेक्स्ट है, तेरहवें वार्षिक एंटरप्रेन्योर इंडिया अवार्ड्स में tech startup of the year AI का अवार्ड किसे दिया गया? जियो हैप्टिक को। एलओसी के पास भारत के पहले पोस्ट ऑफिस का उद्घाटन जम्मू कश्मीर में किस जिले में किया गया है? तो कुपवाड़ा जिले में किया गया। किस राज्य या फिर यूटी के राजौरी चिकरी वुड क्राफ्ट को जीआई टैग प्रदान किया गया है? Jammu Kashmir. Internet resilience index में भारत की रैंक है छठवीं छठवें नंबर पर है। देश के शहीद वीर जवानों के सम्मान में कौन सा राष्ट्रव्यापी अभियान किया गया है? तो वह है मेरा माटी मेरा देश। किस राज्य के विधानसभा में समान नागरिक संहिता के विरोध में एक प्रस्ताव लाया गया? केरल।
टी ट्वेंटी आई क्रिकेट में टी ट्वेंटी आई क्रिकेट में अर्धशतक जड़ने वाले दूसरे सबसे युवा भारतीय बल्लेबाज हैं तिलक वर्मा। भारतीय खेल प्राधिकरण द्वारा एशियाई खेलों में भाग लेने वाले एथलीटों पर बनाई गई शॉर्ट फिल्म का टाइटल है हल्ला बोल। पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल 2023 में किस जोड़ी ने S L three L four श्रेणी में स्वर्ण पदक जीता है? तो यह जीता है प्रमोद भगत और सुकांत कदम ने। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत नेट प्रोजेक्ट के तहत गांव में ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी के लिए कितने रुपए मंजूर किए? 1.39 लाख करोड़। लोकसभा सचिवालय के किस नेता को लोकसभा सदस्यता बहाल कर दी है? आ, नहीं तो देखिए राहुल गांधी की। चलिए नेक्स्ट है, किस भारतीय खिलाड़ी ने स्पेन में महिला टेनिस हार्डकोर्ट स्पर्धा में युगल खिताब जीता? प्रार्थना थोम्बारे ने। कौन सी भारतीय सबसे कम उम्र में तीरंदाजी में विश्व चैंपियन बनी? अदिति स्वामी। अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत भारत देश भर में कितने रेलवे स्टेशनों का आधुनिकीकरण किया गया? 508। भारत के नंबर एक शतरंज खिलाड़ी बने गुकेश डी। अगला है, स्टडी इन इंडिया पोर्टल संयुक्त रूप से किसने लॉन्च किया है? एस जयशंकर और धर्मेंद्र प्रधान ने। नेक्स्ट है, मोबाइल एप्लीकेशन राजमार्ग यात्रा किसके द्वारा लॉन्च किया गया? एनआईसी द्वारा। डीजीसीए ने ड्रोन ट्रेनिंग के लिए कितने रिमोट पायलट ट्रेनिंग ऑर्गेनाइजेशन को मंजूरी दी? 63। नेक्स्ट है, नया सवेरा योजना किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? तो अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय द्वारा नया सवेरा योजना शुरू की गई। आकाश मिसाइल के पहले रेडियो फ्रीक्वेंसी सीकर का निर्माण किसके द्वारा किया गया? भारत डायनामिक्स लिमिटेड द्वारा। नेक्स्ट है, दूरसंचार के क्षेत्र में सहयोग स्थापित करने के लिए ट्राई ने किसके साथ समझौता किया? सी डॉट के साथ। आयरलैंड के दौरे के लिए भारत भारत टी ट्वेंटी टीम का कप्तान किसे बनाया? जसप्रीत बुमराह को बनाया था, ठीक है, जसप्रीत बुमराह को। <laughs> नेक्स्ट है, भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी एम्पावर शिखर सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया गया? गांधीनगर में। किस फार्मूला वन खिलाड़ी ने बेल्जियम ग्रां प्री का टाइटल लगातार आठवीं बार जीता है? तो ये जीता है मैक्स वर्स्टेपन ने। इसरो ने किस देश के सात सैटेलाइट को P S L V C fifty six rocket से लॉन्च किया? सिंगापुर। नेक्स्ट है, वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स में किस भारतीय ने 10 मीटर एयर राइफल इवेंट में गोल्ड मेडल जीता? ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ने। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत थिंक ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया गया? मैसूर में। वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम का हिस्सा बनने वाला पहला भारतीय शहर है बंगलुरु। भारत में बाघों की आबादी की वार्षिक अनुमानित वृद्धि दर कितनी है? 6.1 परसेंट। किस भारतीय अमेरिकी को अमेरिकी वित्तीय एजेंसी के उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया? निशा बिस्वाल को।
अगला सवाल, श्रीलंका एथलेटिक्स राष्ट्रीय चैंपियनशिप में भारत ने कुल कितने पदक जीते? चौदह। जर्मनी में हॉकी टूर्नामेंट के लिए जूनियर भारतीय हॉकी टीम का कप्तान किसे नियुक्त किया गया है? उत्तम सिंह को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। किस अफ्रीकी देश में सेना ने तख्ता पलटकर राष्ट्रपति को पद से हटाया? नाइजर में। नेक्स्ट है, हेली समिट 2023 और आरसीएस उड़ान 5.2 का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? मध्य प्रदेश में। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट इतिहास में सात विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज है सयाजरुल एजाद इंद्रस। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले दूसरे भारतीय गेंदबाज है रविचंद्रन अश्विन। पीएम मोदी गुजरात के पहले ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का उद्घाटन इन्होंने किया है हीरासर में। अगला है, केंद्र सरकार ने कितने ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे स्थापित करने के लिए फैसले को मंजूरी दी है? तो इक्कीस। वर्ल्ड यूथ डेफ बैडमिंटन चैंपियनशिप में किस भारतीय ने गोल्ड मेडल जीता? गौरांशी ने। किस देश ने लिंग परिवर्तन और ट्रांसजेंडर विवाह पर प्रतिबंध लगाया है? रूस ने। कोरिया ओपन ओपन में मेंस डबल्स का स्वर्ण पदक भारत की किस जोड़ी ने जीता? सात्विक साइराज और चिराग शेट्टी ने। अमेरिक अमेरिकी नौसेना की पहली महिला प्रमुख के तौर पर किसे नामित किया गया? लीसा फ्रैंकेटी को। भारत में दूसरे सबसे लंबे समय तक सीएम पद पर रहने वाले मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक। अगला है तीसरे G twenty disaster risk reduction working group की बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? चेन्नई में। कौन शतरंज खिलाड़ी भारत की 83 नंबर के ग्रैंड मास्टर बने हैं? आदित्य सावंत बने हैं। अगला हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार भारत के किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में दुनिया का सबसे बड़ा म्यूजियम युगे युगेन भारत बनेगा? नई दिल्ली में। 27 जुलाई 2023 को केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? एटी फिफ्थ। ठीक है, नेक्स्ट है, कारगिल विजय दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो 26 जुलाई को मनाया जाता है। चलिए, ये तो थे 200 प्रश्न जो महत्वपूर्ण थे सभी एग्जाम के लिए। आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, अब थर्ड पार्ट के लिए आप तैयार रहेगा, थर्ड पार्ट हम कवर करेंगे। इस तरह से हम साल भर के सारे क्वेश्चंस कवर कर लेंगे और यही से ही प्रश्न आने वाले हैं, अलग से कोई प्रश्न नहीं आएगा आपके एग्जाम में करंट अफेयर से रिलेटेड। ठीक है, वीडियो को पूरा देखने के लिए।